Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज कितनी टेम्पटिंग सी आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ मैं, और इसका नाम है पनीर पकौड़ा। मैं पनीर पकौड़े आपको दो तरीके से बनाकर दिखाऊंगी। स्टफिंग है इसमें, स्टफिंग मैं दो तरीके की करूंगी, वो मैं आपको बता दूंगी। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी, जिसके लिए मैंने ले लिया है आधा किलो पनीर। ये देखिए मैंने इसके स्लाइसेस कट कर लिए हैं। आप जिस शेप में बनाना चाहें उसमें कर सकते हैं। मैं छोटे-छोटे सैंडविच बनाऊंगी और ये मैं दो तरह के बनाऊंगी, तो इसलिए दूसरे की शेप मैंने अलग रखी है। देखिए इसमें लिया है मैंने धनिया पाउडर, लाल मिर्च, नमक और अमचूर। इसको एक मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए एक स्टफिंग रेडी हो गई है। छोटे-छोटे सैंडविच हम बनाकर रेडी कर लेते हैं। ये देखिए इसी तरीके से हम सारे सैंडविच बना लेंगे। और जो दूसरे वाले हैं, बड़े वाले, उस पर हमें लगानी है Green chutney, पुदीने वाली जो होती है। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। ये देखिए मैंने दो शेप्स इसीलिए ही बनाई हैं कि मुझे आपको दिखाना होगा तो पता कैसे चलेगा कौन सा वाला कौन सा है, इसीलिए करा मैंने शेप अलग। चलिए इसका बैटर तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी बेसन। उसमें डालूंगी हींग, बेकिंग पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च और नमक। इसको हम डाल देंगे, इसको मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया और पुदीना फाइनली चॉप किया हुआ, मिक्स कर देते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर प्रिपेयर कर लेंगे। बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। आप इसको वन बाय वन सैंडविचेस लेते जाएंगे और कोट करके डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए इसी तरीके से सारे सैंडविचेस को कोट करके डाल देंगे हम कढ़ाई में। ये देखिए इसी तरीके से सारे डाल देंगे और थोड़ी देर बाद इसे फ्लिप कर देंगे, थोड़ा सा सिकने देंगे और उसके बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। ये देखिए, और इसी बैटर को हमें यूज़ करना है। दूसरे वाले जो हमने बनाए हैं चटनी वाले, उसी को भी इसमें कोट करेंगे और उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए सारे एजेस जो हैं कोट करके सील कर दिए हैं। और ये लीजिए, इसी तरीके से बाकी भी बना लीजिए।
ये देखिए, सारे हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इन्हें फ्लिप करके पका लेंगे और देखिए सिकने के बाद इन्हें निकाल लेते हैं। हमारे से सिक चुके हैं, अब इन्हें सर्व कर लेते हैं। ये देखिए क्या बढ़िया सिके हैं, एकदम क्रिस्पी। ये चटनी वाले हैं और ये मसाला वाले हैं। ये देखिए चटनी वाला काट के दिखाया है मैंने आपको। ये देखिए ये मसाले वाला। आप इसे स्नैक्स टाइम पे सर्व कीजिए या ब्रेकफास्ट में सर्व कीजिए। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। थोड़ा सा ऑयल है इसमें, फ्राई किया है क्योंकि हमने, बट वंस अ वाइल चलती हैं ये सब चीज़ें फ्रेंड्स। ये देखिए कितने डिलीशियस लग रहे हैं देखने में और बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। पुदीना जो हमने इसमें डाला है वो बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। ये मैंने सर्व किया है इसको ग्रीन और रेड चटनी के साथ। आप अपनी चॉइस की किसी भी चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। वैसे इसमें चटनी की ज़रूरत है नहीं क्योंकि ऑलरेडी मसाला और चटनी हमने यूज़ की है। Thank you. Keep watching my videos and don't forget to subscribe my channel. Please give your valuable comments in comment section. Bye bye.